नमस्कार दोस्तो कैंट आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आजकी जो हमारे रेसिपी है ओ मैंगो का मिल्क शेक की है। आम का सिजन है तो मैंगो मिलक की बनता ही है। इससे पहले भी मैंने आमरस की रेसिपी आपके साथ शेर की थी। उसको अपने बहुत ज़्यादा प्यार दिया बहुत पसंद किया उस रेसेपी को उसके लिए बहुत बहुत थैंक्यू अगर अभी तक आपने वो रेसेपी नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन वॉक्स में उसका लिंक दिया है जरूर चेक कीजिएगा तो चलिए आज बनाते हैं मैंगो मेल्चेक तो इसकी लिए मैंने यहाँ पे पके हुए आम लिये है दो और उसको पहले तो पानी से धू लिया है अब हम इसकी उपर जो स्कीन होती है वो निकाल देंगे यानिके इसकी उपर जो पतली लेयर होती है उसको हमें निकालना है इस के उपर के निकाल देना है यह जो मिल्क्षेक है वो बहुत ही स्वाधिश्ट और बहुत ही टेस्ट इस्टी बढ़ानकर रेड़ी होता है ने यह दुझत ज्ञट का काम नहीं है यह दो पोजिन रेडरी सुइना निकालSho तो आप अगर बच्चों को skin निकाल के दोगे तो बच्चे बहुत ही आसानी से यह milkshake बना के ready करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने बहुत ही जटपट यह skin निकाल दी है तो चलिए दूसरे आम की जो skin है उसको भी निकाल देते है तो यहाँ पर दूसरे आम की भी मैंने स्कीन निकाल दी है और इसका मिल्चेक बनाने के लिए ये रेडी है तो चिलिए अब हम लेंगे मिक्सी का बढ़ा वाला जार और उसमें हम डालेंगे लगभग 3 टेबल स्पून चीनी चीनी आप आपके स्वात के अनुसर ले सकते हो कम जादा उसके बाद हम इलाइची पाउडर डालेंगे 3-4 चुटकी और बस 2 चुटकी हम नमक डालेंगे नमक जरूर डालेंगे पहुत ही टेस्टी ये मिल्कशेक बन दिया है उसके बाद हम आम को यानि की पके हुए आम को इस तरीके से जार में ही निचोड़ देंगे हाथों की हेल्प से क्यूंकि मैंने हाथ बहुत ही अच्छे से साफ किये है आप चाहो तो चाकु की हिल्प से भी इसकी उपर जो पल्प होता है उसको निकाल सकते हो और ज आपके हाथ बहुत अच्छे से साफ होने चाहिए तभी निकालेगा नहीं तो आप चाकु की हिल्प से भी इसका पल्प कट करके मिक्सी के जार में डाल सकते हो तो दोनों जो आम है उसका पल्प मैंने मिक्सी में निकाल दिया है अब हम थोड़ा सा हलका सा इसको पीस तो आप देख सकते हो यह जो बहुत कि अच्छे से हमारा पल्प मिक्स हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे दूद तो यहां पर मैंने लगभग डेड़ ग्लास दूद डाल दिया है फिर से हम 30 से कंड इसको चला के लेंगे बहुत ज़्यादा चलाने की आउशकता नहीं ह तो अच्छे से मैंने चला लिया है 30 से कंड तक और यहां पर आप देख सकते हो यह जो मिल्चेक है वो रेडी है अगर आपको बहुत ज़्यादा पतला मिल्चेक पीना पसंद है तो ज़्यादा दूद एड़ कर सकते हो लेकिन मैंने इसको इस तरीके का रखा है और चलिए अब हम ग्लास में इस मिल्चेक को डाल देते हैं आप चाहो तो फूपर से थोड़ा सा मैंगो भी डाल सकते हो लेकिन मैंने यहां पे इसको प्लेन ही रखा है और यह हमारा बहुत टेस्टी स्वाधिश्ट मैंगो मिल्चेक रेडी है आशा है आपको यह रेसेपी पसंद आ तो चलिए मिल्चे के देका है